नमस्कार दोस्तों, आपका Examjeet में स्वागत है। आज हम CGPSC ACF के Agriculture कृषि के महत्वपूर्ण Top 30 Question करने वाले हैं। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस बेल आइकन पर क्लिक करिए। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है, तो पहला क्वेश्चन है, प्रकाश पास का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन पहला दिया है माहू की रोकथाम हेतु, ऑप्शन दूसरा दिया है मोथ व बीटल की रोकथाम हेतु, और ऑप्शन तीसरा दिया है सेमी लूपर्स की रोकथाम हेतु, और चौथा ऑप्शन दिया है थ्रिप की रोकथाम हेतु। तो प्रकाश पास जिसको कीट जाल भी कहा जाता है, इसका उपयोग जो है कीड़ों को मारने के लिए करते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन पहला, माहू की रोकथाम हेतु जो है प्रकाश पास या कीट जाल का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है जलीय खरपतवार है, तो इसमें से जलीय खरपतवार कौन सा है? तो ऑप्शन पहला दिया है एनागेलिस, ऑप्शन दूसरा है पार्थेनियम, ऑप्शन तीसरा दिया है आपको पिस्टिया, और ऑप्शन चौथा है ट्राइनथेमा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीसरा पिस्टिया जो है जलीय खरपतवार है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, अगला क्वेश्चन दिया है रासायनिक उत्परिवर्तजन है। तो रासायनिक उत्परिवर्तजन कौन सा है? तो पहला ऑप्शन दिया है इथाइल एल्कोहल, ऑप्शन दूसरा दिया है नाइट्रस अम्ल, ऑप्शन तीसरा है सोडियम क्लोराइड, और ऑप्शन चौथा दिया है आपको सल्फ्यूरिक अम्ल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा नाइट्रस अम्ल। नाइट्रस अम्ल जो है रासायनिक उत्परिवर्तजन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, अगला क्वेश्चन दिया है ज्वार प्लस तुअर पद्धति फसल पद्धति है। तो पहला ऑप्शन दिया है निम्न ऊर्ध्व मैदान पद्धति, ऑप्शन दूसरा दिया है आपको वर्षा आधारित ऊर्ध्व मैदान पद्धति, ऑप्शन तीसरा है अंतस्थ पद्धति, और ऑप्शन चौथा दिया है आपको मिश्रित पद्धति। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन दूसरा, मतलब जो है वर्षा आधारित ऊर्ध्व मैदान पद्धति जो है ज्वार और तुअर की फसल पद्धति है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, अगला क्वेश्चन दिया है आलूओं को एक वर्ष से ऊपर सुसुप्तावस्था में रखा जाता है। तो गामा किरणों से, 2 से 4 डी से, और तीसरा दिया है एन ए ए से, और चौथा दिया आपको मेलिक हाइड्राजाइड, मेलिक हाइड्राजाइड से। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन चौथा, मेलिक हाइड्राजाइड से जो है आलूओं को एक वर्ष से ऊपर तक सुसुप्तावस्था में रखा जा सकता है मेलिक हाइड्राजाइड से। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, अगला क्वेश्चन दिया है भारत का प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र 1974 में प्रारंभ हुआ था। तो ये कहाँ किया गया था? 1974 में भारत का पहला केवीके कृषि विज्ञान केंद्र। तो पहला ऑप्शन दिया है अजमेर में, ऑप्शन दूसरा दिया है बस्तर में, ऑप्शन तीसरा है मंदसौर, और ऑप्शन चौथा दिया है आपको पांडिचेरी में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन चौथा, पांडिचेरी में जो है भारत का पहला कृषि विज्ञान केंद्र केवीके 1974 में प्रारंभ हुआ था पांडिचेरी में।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया है, अगला क्वेश्चन दिया है ट्राइकोडर्मा का उपयोग किया जाता है। तो ट्राइकोडर्मा का उपयोग इसमें से किस नियंत्रण, किस रोग के नियंत्रण में किया जाता है? तो पहला ऑप्शन दिया है वायुजनित रोगों के नियंत्रण में, ऑप्शन दूसरा दिया है पूर्ण रोगों के नियंत्रण में, ऑप्शन तीसरा दिया है कीट जनित रोगों के नियंत्रण में, और ऑप्शन चौथा है मृदोड या मृदा मिट्टी के रोग नियंत्रण में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन चौथा, मृदोड रोगों के नियंत्रण में जो है ट्राइकोडर्मा का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, अगला क्वेश्चन है एनीमोमीटर का उपयोग किया जाता है। तो पहला ऑप्शन है वायुमंडलीय दाब मापने के लिए, दूसरा ऑप्शन है सौर विकिरण मापने के लिए, ऑप्शन तीसरा दिया है आपको वायु की दिशा मापने के लिए, और चौथा ऑप्शन है वायु गति मापने के लिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन चौथा, वायु की गति मापने के लिए एनीमोमीटर का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है आपको, अगला क्वेश्चन दिया है एगमार्क का संबंध है। तो एगमार्क का रिलेशन संबंध इसमें से कौन सा है? पहला ऑप्शन दिया है विपणन से, दूसरा ऑप्शन दिया है पैकेजिंग से, तीसरा ऑप्शन दिया है आपको विधिकरण, और चौथा ऑप्शन दिया है गुणवत्ता से, क्वालिटी से। तो एगमार्क का संबंध इनमें से किसमें से है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा गुणवत्ता, क्वालिटी से संबंध है एगमार्क का संबंध। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि एगमार्क का फुल फॉर्म क्या होता है, इसका पूर्ण रूप क्या है एगमार्क का, तो एगमार्क का पूर्ण रूप होता है एग्रीकल्चर मार्केटिंग। एग्रीकल्चर मार्केटिंग जो है एगमार्क का पूरा नाम होता है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसका मुख्यालय कहाँ पर है, तो इसका मुख्यालय जो है एगमार्क का मुख्यालय फरीदाबाद हरियाणा में है। यह जो है एक प्रमाण चिन्ह है जो भारत सरकार कृषि और खाद्य उत्पादों पर लगाया जाता है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि एगमार्क का प्रयोगशाला कहाँ है, केंद्रीय प्रयोगशाला कहाँ है एगमार्क का, तो इसका प्रयोगशाला कहाँ है? नागपुर में है। नागपुर महाराष्ट्र में एगमार्क का केंद्रीय प्रयोगशाला है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया है कीटनाशक एंडोसल्फान है। तो पहला ऑप्शन दिया है आर्सेनिक, ऑप्शन दूसरा दिया है आपको कार्बोमेट, और ऑप्शन तीसरा है क्लोरिनोटेड हाइड्रोकार्बन, और ऑप्शन चौथा दिया है आपको पायरिथ्रोइड, पायरोथ्राइड जो है ऑप्शन चौथा दिया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका तीसरा, तीसरा जो है क्लोरिनोटेड जो है हाइड्रोकार्बन कीटनाशक एंडोसल्फान है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, अगला क्वेश्चन है आइसोहाइट वह रेखा है जो समान मान वाले बिंदुओं को जोड़ती है। तो पहला ऑप्शन दिया है वायुदाब के, ऑप्शन दूसरा है वर्षा के, ऑप्शन तीसरा दिया है तापमान के, और ऑप्शन चौथा दिया है आपको वायु गति के। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वर्षा के। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपको दिया है, जियामेट इवर्टा को कहते हैं। तो जियामेट इवर्टा को क्या कहते हैं इनमें से? तो पहला ऑप्शन दिया है डेंट कॉर्न, ऑप्शन दूसरा है पॉपकॉर्न और ऑप्शन तीसरा दिया गया आपको सॉफ्ट कॉर्न और चौथा ऑप्शन है स्वीट कॉर्न। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन दूसरा, पॉपकॉर्न कहते हैं जियामेट इवर्टा को। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया है, पादप प्रजनन का मुख्य उद्देश्य है। तो पादप प्रजनन का मुख्य उद्देश्य इसमें से कौन सा है? पहला ऑप्शन दिया है परखना, ऑप्शन दूसरा है प्रसारण, ऑप्शन तीसरा दिया आपको गुणात्मक सुधार और चौथा ऑप्शन दिया है वरण। तो इसका सही आंसर हो जाएगा गुणात्मक सुधार। पादप प्रजनन का मुख्य उद्देश्य है गुणात्मक सुधार। अगला क्वेश्चन दिया है आपको, अगला क्वेश्चन है, भारतीय कृषि आजीविका का मुख्य स्रोत है। तो भारतीय कृषि आजीविका का मुख्य स्रोत इसमें से कौन सा है? तो पहला ऑप्शन दिया है आपको 50% जनसंख्या का, दूसरा ऑप्शन है 60% जनसंख्या का, तीसरा ऑप्शन दिया है आपको 80% जनसंख्या का और चौथा ऑप्शन दिया है आपको 100% जनसंख्या का। मतलब भारत में ऐसे कितने जनसंख्या है जो कृषि पर निर्भर करते हैं, कृषि उनकी आजीविका है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 60% जनसंख्या जो है भारत में कृषि, कृषि आजीविका का मुख्य स्रोत है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया है, अगला क्वेश्चन दिया है, प्रसार शिक्षा का आधारभूत उद्देश्य है। तो प्रसार शिक्षा का आधारभूत उद्देश्य इसमें से कौन सा होगा? पहला ऑप्शन है प्रौढ़ शिक्षा, ऑप्शन दूसरा है शिक्षा का विकास, ऑप्शन तीसरा है जन विकास और चौथा ऑप्शन दिया है विद्यालय का विकास। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीसरा, जन विकास जो है प्रसार शिक्षा का आधारभूत उद्देश्य है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया है, भारतीय ऊंट का प्राणी नाम है। तो पहला ऑप्शन दिया है आपको कैमल्स बैक्टीरियनस, ऑप्शन दूसरा दिया है कैमल्स ड्रोमेडियरियस, ऑप्शन तीसरा दिया है आपको लामा ग्लामो और चौथा ऑप्शन दिया है लामा पाकोस। तो भारतीय ऊंट का प्राणी नाम इसमें से कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन दूसरा, कैमल्स ड्रोमिडोएरियस। कैमल्स ड्रोमिडोएरियस जो है भारतीय ऊंट का प्राणी नाम है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया है, अगला क्वेश्चन दिया है, मूंगफली का कालर सड़न का कारक है। तो मूंगफली का कालर सड़न का कारक कौन सा है? तो पहला ऑप्शन दिया है जीवाणु, ऑप्शन दूसरा है कवक और ऑप्शन तीसरा दिया है सूत्रकृमि और चौथा ऑप्शन दिया है आपको विषाणु। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन दूसरा, कवक जो है मूंगफली का कालर सड़न का कारक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया है, अगला क्वेश्चन दिया है, सोरगम का उद्भव स्थान है। तो सोरगम ज्वार का उद्भव स्थान कहाँ है? तो पहला ऑप्शन दिया है चीन में, दूसरा दिया है मध्य पूर्व अफ्रीका, तीसरा ऑप्शन दिया है मध्य पूर्वी एशिया और चौथा ऑप्शन दिया है आपको मैक्सिको। तो सोरगम का उद्भव स्थान जो है इसमें से कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मध्य पूर्व अफ्रीका में जो है सोरगम ज्वार का उद्भव स्थान है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन दिया है आपको, तुल्यकालिक परिपक्वता अधिकतम अपेक्षित है। तो तुल्यकालिक परिपक्वता अधिकतम अपेक्षित होगा किसमें? तो पहला ऑप्शन दिया है जौ में, दूसरा ऑप्शन दिया है मक्का में, ऑप्शन तीसरा है मूंग और ऑप्शन चौथा दिया है आपको गेहूं में। तो तुल्यकालिक परिपक्वता इनमें से सबसे ज़्यादा किसमें है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मूंग में। मूंग में सबसे ज़्यादा तुल्यकालिक परिपक्वता होता है इन सब के तुलना में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया है, रात्रि मृदा खाद बनाई जाती है। तो पहला ऑप्शन दिया है शहर के कचरे से, दूसरा ऑप्शन दिया है पशुमल से, तीसरा ऑप्शन दिया है मानव मल से और चौथा ऑप्शन दिया है लैंग्यूल फसलों से। तो लैंग्यूल फसलों से चौथा ऑप्शन है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीसरा, मानव मल से जो है रात्रि मृदा खाद बनाई जाती है। रात्रि मृदा खाद बनाई जाती है। तो पहला ऑप्शन दिया है शहर के कचरे से, दूसरा ऑप्शन दिया है पशु मल से, तीसरा ऑप्शन दिया है मानव मल से और चौथा ऑप्शन दिया है आपको लेग्यूम फसलों से। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीसरा, मानव मल से जो है रात्रि मृदा खाद बनाई जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, पीत सीरा मोजेक के प्रति प्रतिरोधी किस्म पूसा सावनी है। तो पहला ऑप्शन दिया है बैगन की, दूसरा ऑप्शन दिया है मिर्च की, ऑप्शन तीसरा दिया है भिंडी की और ऑप्शन चौथा दिया है आपको टमाटर की। तो पीत सीरा मोजेक के प्रति प्रतिरोधी किस्म पूसा सावनी इसमें से कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा आपका टमाटर, टमाटर इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नाबार्ड की स्थापना हुई थी। पहला ऑप्शन दिया है जुलाई उन्नीस सौ बासठ में, दूसरा ऑप्शन दिया है जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर में, ऑप्शन तीसरा दिया है आपको जुलाई उन्नीस सौ बयासी में और चौथा ऑप्शन दिया है जुलाई उन्नीस सौ बयानवे में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जुलाई उन्नीस सौ बयासी में जो है नाबार्ड की स्थापना हुई थी, 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी में। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि नाबार्ड का मुख्यालय कहाँ पर है, तो नाबार्ड का मुख्यालय मुंबई में है और इसका फुल फॉर्म होता है National Bank for Agriculture and Rural Development, जिसे हम राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया है, अगला क्वेश्चन दिया है आपको, भारत में कृषि विश्वविद्यालय के मुख्य कार्य हैं। तो भारत में कृषि विश्वविद्यालय के मुख्य कार्य इनमें से कौन से हैं? तो पहला ऑप्शन दिया है ध्यान, रुचि एवं कार्यवाही, दूसरा ऑप्शन दिया है अनुभूति, विचार विमर्श एवं कार्यवाही, और तीसरा ऑप्शन दिया है शिक्षा, अनुसंधान एवं प्रसार, और चौथा ऑप्शन दिया है प्रौद्योगिकी हस्तांतरण एवं प्रग्रहण। तो इसका सही आंसर हो जाएगा शिक्षा, अनुसंधान और प्रसार करना जो है भारत में कृषि विश्वविद्यालयों का मुख्य कार्य है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया है, अगला क्वेश्चन दिया है आपको, मूंगफली में तेल की मात्रा होती है। तो मूंगफली में तेल की मात्रा कितनी होती है? तो पहला ऑप्शन दिया है बीस प्रतिशत, दूसरा ऑप्शन दिया है सैंतीस प्रतिशत, तीसरा ऑप्शन दिया है पैंतालीस प्रतिशत और चौथा ऑप्शन दिया है आपको पचास प्रतिशत। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पैंतालीस प्रतिशत जो है मूंगफली में तेल की मात्रा होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया है, अस्थि चूर्ण में कुल न्यूनतम पी टू ओ फाइव होनी चाहिए। तो अस्थि चूर्ण बोन मिल में जो है न्यूनतम पी टू ओ फाइव होनी चाहिए। तो पहला ऑप्शन दिया है पाँच प्रतिशत, दूसरा है दस प्रतिशत, तीसरा ऑप्शन है बीस प्रतिशत और चौथा ऑप्शन दिया है तीस प्रतिशत। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बीस प्रतिशत जो है अस्थि चूर्ण बोन मिल में जो है न्यूनतम पी टू ओ फाइव होनी चाहिए, फास्फोरस पेंटाऑक्साइड होनी चाहिए। अस्थि चूर्ण जो है जिसको हम बोन मिल कहते हैं, यह एक खाद्य है, फर्टिलाइजर है जिसमें फास्फोरस की सबसे अधिक मात्रा होती है और इसको जो है एनिमल के बोन अर्थात हड्डियों अस्थियों से बनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया है, पूसा कोमल किस्म है। तो पूसा कोमल इनमें से किसका किस्म है? तो पहला ऑप्शन दिया है पत्ता गोभी का, दूसरा ऑप्शन दिया है चौले का, ऑप्शन तीसरा दिया है आपको भिंडी का और चौथा ऑप्शन दिया है खरबूजे का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पूसा किस्म जो है चौले का किस्म है, जिसको जो एक प्रकार का सोयाबीन की तरह दिखाई देता है आपको। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपको दिया है, राष्ट्रीय सकल घरेलू उत्पादन में भारतीय कृषि का कितना प्रतिशत योगदान है? तो पहला ऑप्शन है दस प्रतिशत, दूसरा ऑप्शन है चौदह प्रतिशत, ऑप्शन तीसरा दिया है बाईस प्रतिशत और चौथा ऑप्शन दिया है तीस प्रतिशत। तो इसका सही आंसर हो जाएगा चौदह प्रतिशत जो है राष्ट्रीय सकल घरेलू उत्पादन में भारतीय कृषि का चौदह प्रतिशत योगदान है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया है, पशुओं में मुंहपका और खुरपका रोग होता है, तो इसमें से किसके कारण होता है मुंहपका और खुरपका रोग? पहला ऑप्शन दिया है जीवाणुओं से, दूसरा ऑप्शन दिया है कवक से और तीसरा ऑप्शन प्रोटोजोआ से और चौथा ऑप्शन दिया है आपको विषाणुओं से। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विषाणुओं से जो है पशुओं में मुंहपका और खुरपका रोग होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया है, भारत में किस फसल का क्षेत्रफल सर्वाधिक होता है? तो पहला ऑप्शन है चावल, ऑप्शन दूसरा है ज्वार, और तीसरा ऑप्शन दिया है गन्ना, और चौथा ऑप्शन दिया है गेहूं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा भारत में किस फसल का सर्वाधिक क्षेत्रफल है? तो सही आंसर हो जाएगा चावल। चावल का क्षेत्रफल सर्वाधिक है भारत में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया है, प्रोटीन एवं तेल दोनों में घनी फसल का नाम बताइए। तो पहला ऑप्शन दिया है चना, दूसरा ऑप्शन तिल, और तीसरा ऑप्शन अरहर, और चौथा ऑप्शन दिया आपको सोयाबीन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सोयाबीन। प्रोटीन एवं तेल दोनों की सबसे ज़्यादा घनी फसल किसमें है? सोयाबीन का सबसे ज़्यादा घनी फसल है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।